C.I.E.T.N.C.E.R.T. दोरा प्रस्तुत है प्रक्ष्चा बारह के लिए हिंदी की द्वनी पाठ्थे पुस्तक आरो भाग दो पाठ संख्या अठा रह लेखक बाबा साहेब भीम रावाम बेटकर प्रिष्ठ संख्या 151 से 157 तक पाठ शम्विभाजन और चाति प्रथा प्रिष्ठ संख्या 151 लेखक परिचै लेखक बाबा साहेब भीम रावाम बेटकर जन्म 14 अप्रेल सन 1891 महू मध्यप्रदेश में प्रमुकरजनाय दी कास्ट्स इन इंडिया बचाशन फ्राफ्ण प्रतंपर्काषेट को रावकर त्रीम 142 प्रकाशन उनिसो पच्पन The Problems of the Rupee प्रकाशन उनिसो तेईष The Evolution of Provincial Finance in British India प्रकाशन PhD कि थेसिस प्रकाशन उनिसो सोलह The Rise and Fall of the Hindu Women प्रकाशन उनिसो पैसथ Annihilation of Caste प्रकाशन उनिसो तेईष Labour and Parliamentary Democracy प्रकाशन उनिसो तेटालीष बुद्धिज्म and Communism प्रकाशन उनिसो चपन पुस्तकें वा भाशन मूख नायक बहिश्कृत भारत जनता पत्रिका संपादन हिंदी में उनका संपूर वांग में भारत सरकार के कल्यान मंत्राले से बाबा साहब आमबेट कर संपूर वांग में नाम से 21 खंडों में प्रकाशित हो चुका है निधन दिसंबर सन 1956 दिल्ली में अगर इंसानों के अनुरूप जीने की सुविधा कुछ लोगों तक ही सीमित है तब जिस सुविधा को आम तौर पर स्वतंत्रता कहा जाता है उसे विशेशा धिकार कहना उचित है मानव मुक्ति के पुरोधा बाबा साहिब भीम रावाम बेट कर अपने समय के सबसे सूपठित जनों में से एक थे प्राथमिक शिक्षा के बाद बढ़ोधा नरेश के प्रोचसाहन पर उच्चितर शिक्षा के लिए न्यू यॉक अमेरिका फिर वहां से लंडन गए उन्होंने संस्कृत का धार्मिक, पौराणिक और पूरा वैदिक वांग में अनुवाद के जरिये पढ़ा और एतिहासिक सामाजिक शित्र में अनेक मौलिक स्थापनाएं प्रस्तुत की सब मिलाकर वे इतिहास मिमानसक, विधिवेत्ता, अर्थशास्त्री, समाजशास्त्री, शिक्षाविद, तधा धर्मदर्शन के व्याख्याता बनकर उभरे स्वदेश में कुछ समय उन्होंने वकालत भी की समाज और राजनीती में बेहत सक्रिया भूमी का निभाते हुए उन्होंने अच्छूतों, स्त्रियों और मस्दूरों को मानवी अधिकार व सम्मान दिलाने के लिए अथक संघर्श किया भारतिय सम्विधान के निर्माताओं मैंसे एक डॉक्टर भीम राव आमबेटकर आधुनिक भारतिय चिंतन में अत्यंत महत्वपून स्थान के अधिकारी है उन्होंने जीवन भर दलितों की मुक्ति एवं सामाज इक समता के लिए संघर्श किया उनका पूरा लेखन इसी संघर्श और सरोकार से जुड़ा हुआ है स्वयम दलित जाती में जन में डॉक्टर आमबेटकर को बच्पन से ही जातिया धारित उत्पीरन शोशन एवं अपमान से गुजरना पड़ा था इसलिए विद्याले के दिनों में जब एक अध्यापक ने उनसे पूछा कि तुम पढ़ लिक कर क्या बनोगे तो बालक भीमराव ने जबाब दिया था मैं पढ़ लिक कर वकील बनूँगा अचूतों के लिए नया खानून बनाऊंगा और चुआ चूत को खत्म करूंगा डॉक्टर आमबेटकर ने अपना पूरा जीवन इसी संकल्प के पीछे जोंग दिया इसके लिए उन्होंने जम कर पढ़ाई की व्यापक अध्ययन एवं चिंतन मनन के बल पर उन्होंने हिंदुस्तान के स्वाधीनता संग्राम में एक नई अंतरवस्तु भरने का काम किया वह यह था कि दास्ता का सबसे व्यापक वह गहन रूप सामाजिक दास्ता है और उसके उन्मूलन के बिना कोई भी स्वतंतरता कुछ लोकों का विशेशाधिकार रहेगी इसलिए अधूरी होगी उनके चिंतन वा रचनात मकता के मुख्यतह तीन प्रेरक व्यक्ति रहे बुद्ध, कबीर और जोतिबा फुले जातिवादी उत्पीरन के कारण हिंदू समाज से मुह भंग होने के बाद वे बुद्ध के समतावादी दर्शन में आश्वस्त हुए और 14 अक्टूबर सन 1956 को पांच लाख अनुयाईयों के साथ बौध मतानुयाई बन गए भारत के सम्विधान निर्मान में उनकी महती भूमिका और एक निष्ठ समर्पण के कारण ही हम आज उन्हें भारतिय सम्विधान का निर्माता कहकर श्रद्धान चली अर्पित करते हैं उनकी समूची बहुमुखी विद्धता एकांत ज्यान साधना की जगह मानव मुक्ती वजन कल्यान के लिए थी यह बात वे अपने चिंतन और क्रिया के क्षणों से बराबर साबित करते रहे अपने इस प्रियोजन में वे अधिकतर सफल भी हुए प्रिष्ट संख्या एक सो बावन पाठ परिचय यहां प्रस्तुत पाठ डॉक्टर आमबेटकर के विख्यात भाशन एनिहिलेशन ओफ कास्ट प्रकाशन 1936 के ललाई सिंग यादव द्वाराकृत हिंदी रूपांतर जाती भेद का उच्छेद के दो प्रकरणों के तौर पर है यहां भाशन जाती पांती तोड़क मंडल लाहौर के वार्शिक सम्मेलन सन 1936 के अध्यक्षिय भाशन के रूप में तयार किया गया था परंतु इसकी क्रांती कारी द्रिष्टी से आयो जकों की पून तह सहमती ना बन सकने के कारण सम्मेलन ही स्थकित हो गया और यहां पढ़ा ना जा सका बाद में आमबेटकर ने इसे स्वतंत्र पुस्तिका के रूप में प्रकाशित कर वित्रित किया जो परियाप्त लोग प्रिय हुई उनके अनुसार समानता, स्वतंत्रता वबंधुता ये तीन तत्व आदर्श समाज में अनिवार्यत होने चाहिए जिससे लोग तंत्र सामोहिक जीवन चरिया की एक रीत तथा समाज के सम्मिलित अनुभवों के आदान प्रदान की प्रक्रिया के अर्थ तक भी पहुँचे यहां प्रस्तुत पाठ उक्त पुस्तिका के प्रतिनिधी प्रकरण है आज के जाती मजहब आधारित विशाक्त सामाजिक राजनेतिक माहौल में इनकी प्रासंगिक्ता और बढ़ गई है अब प्रस्तुत है पाठ शम विभाजन और जाती प्रत्था यह विडंबना की ही बात है कि इस युग में भी जातिवाद के पोशकों की कमी नहीं है इसके पोशक कई आधारों पर इसका समर्थन करते हैं समर्थन का एक आधार यह कहा जाता है कि आधुनिक सभ्य समाज कार्य कोशलता के लिए श्रम विभाजन को आवशक मानता है और चूंकि जाती प्रत्था भी श्रम विभाजन का ही दूसरा रूप है इसलिए इसमें कोई बुराई नहीं है इस तर्क के सम्मंध में पहली बात तो यही आपत्ती जनक है कि जाती प्रत्था श्रम विभाजन के साथ साथ श्रमिक विभाजन का भी रूप लिये हुए है श्रम विभाजन निश्चे ही सभ्य समाज की आवशक्ता है परंतो किसी भी सभ्य समाज में श्रम विभाजन की व्यवस्था श्रमिकों का विभिन्न वर्गों में आस्वाभाविक विभाजन नहीं करती भारत की जाति प्रथा की एक और विशेष्टा यह है कि यह श्रमिकों का आस्वाभाविक विभाजन ही नहीं करती, बलकि विभाजित विभिन्न वर्गों को एक दूसरे की अपेक्षा उँच नीच भी करार देती है, जो कि विश्व के किसी भी समाज में नहीं पाया जाता. जाति प्रथा को यदी श्रम विभाजन मान लिया जाए, तो यह स्वाभाविक विभाजन नहीं है, क्योंकि यह मनुष्य की रुची पर आधारित नहीं है. कुशल व्यक्ति या सक्षम श्रमिक समाज का निर्मान करने के लिए यह आवश्यक है कि हम व्यक्तियों की क्षमता इस सीमा तक विकसित करें, जिससे वह अपना पेशा या कारे का चुनाव स्वयम कर सके. इस सिध्धान्त के विपरीत जाती प्रथा का दूशित सिध्धान्त यह है, कि इससे मनुष्य के प्रशिक्षन अत्वा उसकी निजी क्षमता का विचार किये बिना, दूसरे ही दृष्टिकों जैसे माता-पिता के सामाजिक स्तर के अनुसार, पहले से ही अर्थात गर्भ धारण के समय से ही मनुष्य का पेशा निर्धारित कर दिया जाता है। जाती प्रथा पेशे का दोश-पूर्ण पूर्व निर्धारण ही नहीं करती, बलकि मनुष्य को जीवन भर के लिए एक पेशे में बांध भी देती है। भले ही पेशा अनुप युक्त या अपरिया प्रिष्ट संक्या 154 भूखो मरने के अलावा क्या चारा रह जाता है। हिंदू धर्म की जाति प्रथा किसी भी व्यक्ति को ऐसा पेशा चुनने की अनुमती नहीं देती है, जो उसका पैत्रिक पेशा ना हो। भले ही वह उसमें पारंगत हो। इस प्रकार पेशा परिवर्तन की अनुमती ना देकर, जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक प्रमुख व प्रित्यक्ष कारण बनी हुई है। इस प्रकार हम देखते हैं कि श्रम विभाजन की दिश्टी से भी, जाति प्रथा गंभीर दोशों से युक्त है। जाति प्रथा का श्रम विभाजन मनुश्य की स्वेच्छा पर निर्भर नहीं रहता। मनुष्य की व्यक्तिकत भावना तथा व्यक्तिकत रुचिका इसमें कोई स्थान अत्वा महत्वन नहीं रहता पूर्व लेख ही इसका आधार है इस आधार पर हमें यह सुईकार करना पड़ेगा कि आज के उद्द्योगों में गरीबी और उत्पीरन इतनी बड़ी समस्या नहीं जितनी यह कि बहुत से लोग निर्धारित कारे को अरुची के साथ केवल विवश्ता वश करते हैं ऐसी स्थिती स्वभावता मनुष्य को दुर्भावना से ग्रस्त रहकर टालू काम करने और कम काम करने के लिए प्रेरित करती है ऐसी स्थिती में जहां काम करने वालों का न दिल लगता हो न दिमाग कोई कुशलता कैसे प्राप्त की जा सकती है अतह यहां निर्विवाद रूप से सिध्ध हो जाता है कि आर्थिक पहलू से भी जाति प्रथा हानिकारक प्रथा है क्यूंकि यह मनुष्य की स्वाभाविक प्रेरणारुजी वह आत्मशक्ती को दबा कर उन्हें आस्वाभाविक नियमों में जकड़ कर निश्क्रिय बना देती है प्रिष्ट संख्या 155 मेरी कलपना का आदर्श समाज जाति प्रथा के खेद जनक परिणामों की नीरस गाथा को सुनते सुनाते आप मैंसे कुछ लोग निश्चे ही उप गए होंगे यह अस्वाभाविक भी नहीं है अतह अम मैं समस्या के रजनात्मक पहलु को लेता हूँ मेरे द्वारा जाति प्रथा की आलोचना सुनकर आप लोग मुझसे यह प्रशन पूछना चाहेंगे कि यदि मैं जातियों के विरुद्ध हूँ तो फिर मेरी द्रिष्टी में आदर्श समाज क्या है ठीक है यदि ऐसा पूछेंगे तो मेरा उत्तर होगा कि मेरा आदर्श समाज स्वतंत्रता समता भात्रिता पर आधारित होगा क्या यह ठीक नहीं है भात्रिता अर्थात भाई चारे में किसी को क्या अपत्ती हो सकती है किसी भी आदर्श समाज में इतनी गती शीलता होनी चाहिए जिससे कोई भी वान्चित परिवर्तन समाज के एक छोर से दूसरे तक संचारित हो सके ऐसे समाज के बहु विधी हितों में सबका भाग होना चाहिए तथा सबको उनकी रक्षा के प्रती सजक रहना चाहिए सामाजिक जीवन में अबाध संपर्क के अनेक साधन वा अवसर उपलब्ध रहने चाहिए तात पर ये यह कि दूध पानी के मिश्रण की तरह भाई चारे का यही वास्तविक रूप है और इसी का दूसरा नाम लोकतंत्र है क्योंकि लोकतंत्र केवल शासन की एक पद्वती ही नहीं है लोकतंत्र मूल्तह सामुहिक जीवन चर्या की एक रीती तथा समाज के सम्मिलित अनुभवों के आदान प्रदान का नाम है इनमें यह आवश्चक है कि अपने साथियों के प्रती श्रद्धा वा सम्मान का भाव हो इसी प्रकार स्वतंत्रता पर भी क्या कोई आपत्ती हो सकती है? गमनागमन की स्वाधीनता, जीवन तथा शारिरिक सुरक्षा की स्वाधीनता के अर्थों में शायद ही कोई स्वतंत्रता का विरोध करे इसी प्रकार संपत्ती के अधिकार, जीवी को पारजन के लिए आवश्चक औजार वसामगरी रखने के अधिकार जिससे शरीर को स्वस्थ रखा जा सके कि अर्थ में भी स्वतंतरता पर कोई आपत्ती नहीं हो सकती। तो फिर मनुष्य की शक्ती के सक्षम एवं प्रभावशाली प्रियोग की भी स्वतंतरता क्यों ना प्रदान की जाए। जाती प्रथा के पोशक, जीवन, शारिरिक सुरक्षा तथा संपत्ती के अधिकार की स्वतंतरता को तो स्विकार कर लेंगे। परनतु मनुष्य के सक्षम एवं प्रभावशाली प्रियोग की स्वतंतरता देने के लिए जल्दी तयार नहीं होंगे। क्योंकि इस प्रकार की स्वतंतरता का अर्थ होगा, अपना व्याविसाय चुनने की स्वतंतरता किसी को नहीं है, तो उसका अर्थ उसे दासता में जकड़कर रखना होगा, क्योंकि दासता केवल खानूनी पराधीनता को ही नहीं कहा जा सकता. दास्ता में वह इस्थिती भी सम्मिलित है जिससे कुछ व्यक्तियों को दूसरे लोगों के द्वारा निर्धारित व्यवहार एवं कर्तव्यों का पालन करने के लिए विवश होना पड़ता है यह इस्थिती खानूनी पराधीनता ना होने पर भी पाई जा सकती है उदाहरनार्थ जाति प्रथा की तरह ऐसे वर्ग होना संभव है जहां कुछ लोगों को अपनी इच्छा के विरुद्ध पेशे अपनाने पड़ते हैं अब आईए समता पर विचार करें क्या समता पर किसी की आपत्ती हो सकती है फ्रांसिसी क्रांती के नारे में समता शब्द ही विवाद का विशे रहा है समता के आलोचक यहां कह सकते हैं कि सभी मनुष्य बराबर नहीं होते और उनका यह तर्क वजन भी रखता है लेकिन तथ्थे होते हुए भी यहां विशेश महत्व नहीं रखता क्योंकि शाब्दिक अर्थ में समता असंभव होते हुए भी यह नियामक से धानत है मनुष्यों की क्षमता तीन बातों पर निर्भर रहती है पहला शारिरिक वन्श परमपरा दूसरा सामाजिक उत्तराधिकार अर्थात सामाजिक परमपरा के रूप में माता पिता के कल्यान कामना शिक्षा तथा वैज्ञानिक ज्यानार जन आदी सभी उपलब्धियां जिनके कारण सभ्य समाज जंगली लोगों की अपेक्षा विशिष्टता प्राप्त करता है और अंत में तीसरा मनुष्य के अपने प्रयत्न इन तीनों दृष्टियों से निसंदेह मनुष्य समान नहीं होते तो क्या इन विशिष्टाओं के कारण समाज को भी उनके साथ असमान व्यवहार करना चाहिए समता विरोध करने वालों के पास इसका क्या जवाब है व्यक्ति विशिष के दृष्टि कौन से असमान प्रयत्न के कारण असमान व्यवहार को अनुचित नहीं कहा जा सकता साथ ही प्रत्यक व्यक्ति को अपने क्षमता का विकास करने का पूरा प्रोच्साहन देना सर्वता उचित है परन्तु यदि मनुष्य प्रत्थम दो बातों में असमान है तो क्या इस आधार पर उनके साथ भिन्न व्यवहार उचित है उत्तम व्यवहार के हक की प्रतियोगिता में वे लोग निश्चही बाजी मार ले जाएंगे जिन्हें उत्तम कुल, शिक्षा, पारिवारिक ख्याती, पैतरिक संपदा तथा व्यावसाइक प्रतिष्ठा का लाभ प्राप्त है इस प्रकार, पूण सुविधा संपन्नों को ही उत्तम व्यवहार का हकदार माना जाना वास्तव मैं निश्पक्ष निरने नहीं कहा जा सकता क्योंकि यह सुविधा संपन्नों के पक्ष में निरने देना होगा अतह न्याय का तकाजा यह है कि जहां हम तीसरे यानि प्रयासों के असमानता जो मनुष्यों के अपने वश की बात है कि आधार पर मनुष्यों के साथ असमान व्यवहार को उचिट ठहराते हैं वहां प्रथम दो आधारों को, जो कि मनुष्य के अपने वश की बातें नहीं है, पर उनके साथ असमान व्यवहार नितांत अनुचित है, और हमें ऐसे व्यक्तियों के साथ यथा संभाव समान व्यवहार करना चाहिए. दूसरे शब्दों में, समाज को यदि अपने सदस्यों से अधिक्तम उप्योगिता प्राप्त करनी है, तो यह संभाव है, जब समाज के सदस्यों को आरंभ से ही समान अवसर एवं समान व्यवहार उपलब्ध कराए जाए. समता का ओचित्य यहीं पर समाप्त नहीं होता, इसका और भी आधार उपलब्ध है. एक राजनितिग्य पुरुष का बहुत बड़ी जनसंख्या से पाला पड़ता है. अपनी जनता से व्यवहार करते समय, राजनितिग्य के पास ना तो इतना समय होता है, ना प्रतेक के विशे में इतनी जानकारी ही होती है, जिससे वह सबकी अलग-अलग आवशक्ताओं तथा क्षमताओं के आधार पर वांचित व्यवहार अलग-अलग कर सके. वैसे भी आवशक्ताओं और ख्षमताओं के आधार पर भिन्न व्यवहार कितना भी आवशक्त तथा ओचित्त्य पून क्यों न हो, मानवता के दृष्टी कौन से समाज दो वर्गों वश्रेणियों में नहीं बांटा जा सकता. ऐसी स्थिती में, राजनितिग्य को अपने व्यवहार में एक व्यवहार्य सिध्धान्त की आवशक्ता रहती है, और यह व्यवहार्य सिध्धान्त यही होता है, कि सब मनुष्यों के साथ समान व्यवहार किया जाए. राजनितिग्य यह व्यवहार इसलिए नहीं करता कि सब लोग समान होते, बलकि इसलिए कि वर्गी करण एवं श्रेणी करण संभाव होता. इस प्रकार समता यद्यपी कालपनिक जगत की वस्तु है, फिर भी राजनितिग्य को सभी परिस्थितियों को द्रिष्टी में रखते हुए. उसके लिए यहीं मार्ग भी रहता है, क्योंकि यहीं व्यवहारिक भी है और यहीं उसके व्यवहार की एक मात्र कसौटी भी है. प्रिष्ट संक्या 157 प्रिष्ट के मत से दास्ता की व्यापक परिभाशा क्या है? प्रश्ण चौथा जातिवाद का उन्मूलन चाहा है, जिसके प्रिष्टा के लिए भौत एक स्थितियों और जीवन सुविधाओं का तर्क दिया है. क्या इससे आप सहमत है? प्रश्ण चौथा आदर्श समाज के तीन तत्वों में से एक भ्रात्रिता को रख कर लेखक ने अपने आदर्श समाज में स्त्रियों को भी सम्मिलित किया है, अथवा नहीं. आप इस भ्रात्रिता शब्द से कहां तक सहमत है? यदि नहीं, तो आप क्या शब्द उचित समझेंगे या समझेंगी? पाठ के आसपास कीजिए. दो, कारे कुशलता पर जाती प्रथा का प्रभाव, विशय पर समुह में चर्चा कीजिए. चर्चा के दौरान उभरने वाले बिंदूओं को लिपि बद्ध कीजिए. इन्हें भी जानें. एक, आमबेटकर की पुस्तक, जाती भेद का उच्छेद और इस विशय में गांधी जी के साथ उनके समबात की जानकारी प्राप्त कीजिए. दो, हिंद सुराज नामक पुस्तक में गांधी जी ने कैसे आदर्ष समाज की कलपना की है उसे भी पढ़ें. इसी के साथ आरो भागदो का पाठ आठा रहा. यहां समाप्त हुआ. अभी आप सुन रहे थे कक्षा बारह की हिंदी की आधार धोनी पाठ्य पुस्तक. प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत.